Rajasthan में चल रहे तनाव को लेकर अब हर कोई अपनी अपनी राय दे रहा है। अब चाहे वो एक आम आदमी हो या फिर बड़े बड़े राजनेता, कोई भी इस चीज़ पर अपनी टिप्पणी देने से नहीं रुक रहा है। अब इस चीज़ पर mayawati ने भी अपना बयान दिया है। mayawati पर हम बाद में आएंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे congress पार्टी में चल रही गर्मा गर्मी और उथल पुथल की। एक बात तो माननी पड़ेगी कि देश में पलटने का गजब मौसम चल रहा है। अब चाहे हम बात कर लें लद्दाख में चीनी सेना की, यूपी में विकास दुबे की गाड़ी की, और अब rajasthan में ashok gehlot की सरकार की। congress क्लास का वो बच्चा है जो पढ़ने में तो बहुत अच्छा है, लेकिन उसका कोई दोस्त नहीं है, क्योंकि पढ़ाई के साथ साथ वो बोरिंग और ईगोस्टिक है। यहाँ पर मैंने पढ़ने में अच्छा इसलिए बोला क्योंकि congress में बहुत ज़्यादा एजुकेटेड नेता लोग हैं। अब चाहे वो कपिल सिब्बल हो, शशि थरूर हो या फिर मनमोहन सिंह हो, लेकिन इस चीज़ का कोई भी फ़ायदा नहीं है। congress वैसे तो कभी जीतती नहीं है, और अगर जीत भी जाती है, जीत कर अपनी सरकार भी बना देती है, तो ऐसा कुछ हो जाता है कि सरकार गिर जाती है। अब चाहे हम मध्य प्रदेश की बात करें, अब बात करते हैं बीएसपी की mayawati के बारे में। बीएसपी प्रमुख mayawati ने gehlot सरकार पर एक बहुत बड़ा हमला बोला है। उन्होंने कहा, rajasthan के मुख्यमंत्री ashok gehlot ने पहले दल बदल कानून का खुला उल्लंघन व बीएसपी के साथ लगातार दूसरी बार दगाबाजी करके पार्टी के विधायकों को congress में शामिल कराया और अब जग जाहिर तौर पर फ़ोन टेप करा के इन्होंने एक और गैरकानूनी व अवैधनीय काम किया है। इस प्रकार rajasthan में लगातार जारी राजनीतिक गतिरोध, आपसी अलट-पलट व सरकारी अस्थिरता के हालात का सामना कर रही है। वहां के राज्यपाल को प्रभावी संज्ञान लेकर वहां राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश करनी चाहिए, ताकि राज्य में लोकतंत्र की और दुर्दशा ना हो।